यह लिखा हुआ Govind hold 1015% debenture of 100 each in Chanda limited. तो हमको चंदा से कोई लेना देना नहीं है, हमको तो गोविंद से लेना देना है, क्योंकि इन्वेस्टमेंट तो गोविंद के है ना। गोविंद ने चंदा के डिबेंचर खरीदे हैं तो इसके लिए इन्वेस्टमेंट है ना, उसके लिए चंदा के लिए तो लोन हो गया। हाँ, एज ऑन फर्स्ट अप्रैल 2015, 1 अप्रैल 2015 को कॉस्ट दे रखी है उसकी और फेस वैल्यू दे रखी है, ये हजार है, एक सौ रुपए का है तो कितने हो गए, एक लाख रुपए, ठीक है। Interest is payable on thirtieth June and thirty first December. Interest कब पे होता है वो भी डेट दे रखी है। On first May 2015 500 debenture are purchase और परचेज किए हैं, ठीक है। नवंबर को डिबेंचर बेच दिए हैं, ओके। फिर वापस परचेज किए हैं, ओके। थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2015 400 डिबेंचर आर सोल्ड, फिर बेचे, पहले खरीदे फिर बेचे फिर खरीदे फिर बेचे, okay. Prepare investment account valuating holding on thirty first March 2016 at cost, यानी कि फिफो मेथड यूज करना आपको। हम वैसे भी फिफो ही मेथड यूज करते हैं ना, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, जो पहले आया पहले जाएगा, है ना, ओके। तो हम Investment account बना लेते हैं, फिर आपको धीरे धीरे क्वेश्चन पूरा समझ में आने लग जाएगा, हम शुरू से करेंगे तब। तो Investment account बना लेते हैं, आपको फॉर्मेट तो पता ही है Investment account का, है ना। हाँ जी, बीचों बीच एक लाइन, ये हो गई आपकी कॉस्ट, ये हो गया आपका इंटरेस्ट का कॉलम, ये हो गया फेसबुक का कॉलम, फेसबुक का फेस वैल्यू का कॉलम, ये हो गया डेट का कॉलम। ऐसे कैसे इधर डेट, इधर हो जाएगा आपका पर्टिकुलर, फिर फेस वैल्यू और इंटरेस्ट और कॉस्ट। इधर लास्ट में एक कॉलम बनेगा कॉस्ट का, ठीक है, ओके। थोड़ा इंटरेस्ट वाला टेढ़ी बनी है लाइन, है ना, ये वाली, हाँ अब ठीक है, ओके जी। इसका कर देते हैं, लिख देते हैं ऊपर क्या है ये, Investment account या फिर डिबेंचर अकाउंट भी लिख सकते हैं आप, ठीक है। Investment account, डेट इधर डेबिट है ना, ये डेबिट Investment account में debit particular face value interest cost date particular face value interest cost credit. किसकी बुक्स में एंट्री कर रहे हैं ये? ये एंट्री हम किसकी बुक्स में कर रहे हैं? हम एंट्री कर रहे हैं गोविंद की बुक्स में, in the books of Govind, ठीक है ना। तो यहां लिख दो आप in the books of Govind, Govind एक ये लिख दो और इसके साथ में ये लिख दो भी इंटरेस्ट की जो ड्यू डेट है वो कौन कौन सी है, इंटरेस्ट की डेट, दो डेट बोली है इसने, देखो वो भी हमारे काम आएगी। एक तो इंटरेस्ट की डेट बोली है इसने 30 जून और 31 दिसंबर, 30 जून, 30 छह और 31 दिसंबर, ओके। ये दो इंटरेस्ट की डेट ध्यान रखना, ओके। शुरू से पढ़ें तो Govind limited hold 1012% debenture of 100 each in Chanda limited as on 1 April 2015, 1 अप्रैल 2015 की बात है। 1000 डिबेंचर है, 100 रुपए का एक है, तो 1 अप्रैल 2015 को होल्ड मतलब पहले से ही है, तो टू बैलेंस बीडी कितने डिबेंचर है 1000, फेस वैल्यू कितनी है 100 रुपए, तो ये कितने हो गए 1 लाख रुपीस की। कॉस्ट कितनी है इसकी 1,05,000। कैसे पता चला 1,05,000 रुपए, कहीं ये कम इंटरेस्ट तो नहीं है? देखो अप्रैल एट कॉस्ट कुछ नहीं लिखा हुआ, एक्स इंटरेस्ट मानेंगे, ओके। लेकिन ये 1 अप्रैल का बैलेंस है ना, ये तो 1 अप्रैल का बैलेंस है और हमको अकाउंट 31 मार्च 2016 तक बनाना है। इस बार कैलेंडर ईयर नहीं है ना, फाइनेंशियल ईयर है, याद रखना। इस बार कैलेंडर ईयर नहीं है, 1 अप्रैल 2015 को ईयर स्टार्ट हुआ है और 31 मार्च 2016 में खत्म होगा और उसके बीच में दो बार इंटरेस्ट भी देना है। लास्ट अप्रैल पे हम बैठे हैं और उससे पहले हमने इंटरेस्ट कब दिया होगा? जून तो अब आएगा आगे, दिसंबर में दिया होगा, 31 दिसंबर को दिया था लास्ट। उसके बाद जैन, फेब, मार्च, अप्रैल तो एक है तो अभी पूरा महीना खत्म नहीं हुआ है, लेकिन 3 महीने का इंटरेस्ट क्या हो जाता है ड्यू, ओके।
Working note number first, interest due या अक्रूड एक अप्रैल 2015 को। कहां से? एक जनवरी 2015 से। तो ये कितने महीने होते हैं? तीन महीने। फेस वैल्यू कितनी है अभी कैलकुलेट करी हमने, एक लाख। कितने परसेंट है, इंटरेस्ट रेट क्या है, कहीं क्वेश्चन में दे रखी है? यस दे रखी है इंटरेस्ट रेट, ये रही। डिबेंचर कितने परसेंट वाले हैं? पंद्रह परसेंट वाले, तो फिफ्टीन परसेंट क्या है, इंटरेस्ट रेट है। ओके ठीक है भाई, तो फिफ्टीन परसेंट कितने महीने का? तीन महीने का। तो two three upon twelve, three seven five zero, तीन हजार सात सौ पचास रुपए, तीन हजार सात सौ पचास रुपए। रिप्लाई तो कर दो। हम्म, ये अक्रूड इंटरेस्ट है ओपनिंग वाला, तो यहां आ जाएगा तीन हजार सात सौ पचास। उसके बाद अगली डेट कब है? अगला हम कर रहे हैं, वैसे तीस जून को इंटरेस्ट ड्यू होने वाला है, लेकिन तीस जून से पहले तो मई आता है ना, तो मई के महीने में क्या हुआ, मैं भी भूल गया था। मई के महीने में क्या हुआ देखो, फर्स्ट मई 2015 को 500 डिबेंचर आर परचेज्ड, 500 डिबेंचर और खरीदे हैं, कम इंटरेस्ट प्राइस पे खरीदे हैं बेटा, 500 डिबेंचर खरीदे हैं, लेकिन कैसे, कम इंटरेस्ट प्राइस पर। और कितने में खरीदे हैं? तिरपन हजार पांच सौ पे, तिरपन हजार पांच सौ पे। तो देखो एक मई को क्या हुआ, डिबेंचर परचेज्ड तिरपन हजार पांच सौ, कौन सी प्राइस है? कम इंटरेस्ट प्राइस, मतलब इसमें ब्याज शामिल है ना, तो वो हटाना पड़ेगा। और डिबेंचर कितने परचेज किए? 500, यस 500 डिबेंचर परचेज किए। तो आइए देखो बेटा, फेस वैल्यू कितनी होगी? फेस वैल्यू तो आपको पता ही है, 500 डिबेंचर एक सौ रुपए का है, तो कितनी हो गई? पचास हजार। ओके ठीक है। और परचेज कॉस्ट क्या है? कॉस्ट क्या है इसकी? तिरपन हजार पांच सौ, इसमें ब्याज शामिल है ना, उसको हटाओ, लेस इंटरेस्ट, तभी नेट परचेज प्राइस आएगी। अब इंटरेस्ट कितना, तो इंटरेस्ट पचास हजार का, इंटरेस्ट की रेट तो वही है पंद्रह परसेंट, जो डिबेंचर की है, कितने महीने का? तो लास्ट इंटरेस्ट कब दिया था? लास्ट इंटरेस्ट दिया था हमने दिसंबर में, 31 दिसंबर को लास्ट दिया था, अभी जून तो आया ही नहीं है, तो लास्ट 31 दिसंबर को दिया था, यानी कि 1 जनवरी 2015 से ड्यू है और 1 मई तक, तो कितना हो गया? जनवरी का, फेब का, मार्च का, अप्रैल का, मई वाला महीना तो पूरा गिना नहीं जाएगा, 1 तारीख है, तो 4 महीने का इंटरेस्ट, तो फोर अपॉन ट्वेल्व। देखो इंटरेस्ट कितना हुआ, 50,000 का 15%, फोर अपॉन ट्वेल्व, पच्चीस सौ रुपए। तो 2500 रुपए इसमें इंटरेस्ट शामिल है, तो इंटरेस्ट को हटाओ तो आ गया 51,000। ये क्या आ गया? नेट परचेज कॉस्ट, मतलब ये कॉस्ट आ गई अब 51,000। तो अब इसको हम यहां लिखेंगे, देखो 1 मई को परचेज किए ना, और तो 1/5/2015 टू बैंक, कितने के परचेज की? फेस वैल्यू है 50,000, 2500 इंटरेस्ट और प्राइस कितनी है 51,000। अगर एक्स इंटरेस्ट प्राइस होती ना तो मैं सीधी इधर लिख देता, कम इंटरेस्ट प्राइस है तो पहले इंटरेस्ट हटाया इसमें से फिर इधर लिखा। ओके चलिए नेक्स्ट आगे, फिर आगे हमने बेचे हैं, कब बेचे हैं? नवंबर में, लेकिन नवंबर तो बहुत लेट आएगा, उससे पहले क्या आ गया? थर्टीएथ जून, 30 जून आ गया, और 30 जून को क्या कैलकुलेट होगा? इंटरेस्ट मिलेगा ना, यस। तो आइए थर्टीएथ जून को इधर 30 जून 2015 बाय बैंक क्या कैलकुलेट होगा? इंटरेस्ट। इंटरेस्ट कितना? टोटल फेस वैल्यू देखो कितनी है, 1 लाख और ये 50,000 और खरीदे, कितनी होगी? 1.5 लाख, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। तो one lakh fifty thousand multiply by fifteen percent, और कितने महीने का मिलता है जून में? 6 महीने का, तो कितना हो गया? सात, सात हजार पांच सौ, नहीं नहीं ज्यादा होगा, 11,250 रुपए का इंटरेस्ट मिला। ओके ठीक, आगे चलते हैं। आगे आप देखोगे ना तो फिर क्या हुआ नेक्स्ट, अब दिसंबर तो दूर है, नेक्स्ट इंटरेस्ट तो दिसंबर में मिलेगा, उससे पहले क्या हुआ, मई वाला हो गया मामला, नवंबर, 1 नवंबर को क्या किया हमने 2015 को 600 डिबेंचर आर सोल्ड सत्तावन हजार तीन सौ, सत्तावन हजार तीन सौ में बेच दी 600 डिबेंचर। वर्किंग, वर्किंग नोट बनेगा, yes, working note third, sold investment. लेकिन मेन मेरे को ध्यान रखना होता है कौन सी प्राइस है, एक्स इंटरेस्ट प्राइस है, मतलब जो इन्वेस्टमेंट बेचे उसमें ब्याज शामिल नहीं।
कितने इन्वेस्टमेंट बेचे हैं? सिक्स हंड्रेड तो एक सौ रुपए का है तो उसकी फेस वैल्यू तो है साठ हजार। ओके, कॉस्ट कितनी या सेल्स प्राइस कितनी? सेल प्राइस, सेल प्राइस है इसकी ये रही, 600 डिबेंचर है, सत्तावन हजार तीन सौ, फिफ्टी सेवन थ्री हंड्रेड, सत्तावन हजार तीन सौ। लेकिन कौन सी प्राइस है? एक्स इंटरेस्ट प्राइस। ये देखो एक्स इंटरेस्ट प्राइस है, तो इसमें इंटरेस्ट शामिल तो है ही नहीं। यस, तो ये तो मैं इधर लिख सकता हूं सीधा, है ना, एक ग्यारह, एक ग्यारह है, तीस ग्यारह है, एक ग्यारह सही है, एक ग्यारह दो हजार पंद्रह को बाय बैंक बेच दिए ना, खरीदे होते तो टू बैंक, बेचेंगे तो बाय बैंक। साठ हजार के डिबेंचर बेच दिए, कितने में? सत्तावन हजार तीन सौ, fifty seven three hundred. Yes, interest होगा कि नहीं होगा? कैलकुलेट होगा ना। लास्ट इंटरेस्ट कब मिला था? जून में, जून में इंटरेस्ट मिला था। तो जुलाई का इंटरेस्ट, अगस्त का इंटरेस्ट, सितंबर का इंटरेस्ट, अक्टूबर का इंटरेस्ट, नवंबर नहीं गिनेंगे, एक तारीख है, चार महीने का ब्याज भी तो आएगा अक्रूड, जो हमने कमा लिया लेकिन मिला नहीं है, सामने वाले को दिसंबर में मिलेगा लेकिन हम उससे पहले ले लेंगे क्योंकि हम बेच रहे हैं। तो कितना इंटरेस्ट होगा? देखिए यहाँ इंटरेस्ट कैलकुलेट कर लेते हैं। इंटरेस्ट सिक्सटी थाउजेंड का पंद्रह परसेंट, और कितने महीने बताया मैंने आपको? लास्ट मिला था जून में, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर तक, चार महीने का, तीन हजार रुपए। ठीक है, सही है ना? आप भी बेटा चेक करते रहना, अगर मैंने कहीं कैलकुलेशन मिस्टेक कर ली ना, फिर आगे पूरी कैलकुलेशन मिस्टेक हो जाएगी। तीन हजार रुपए साथ साथ में आप भी चेक करना, तीन हजार कैलकुलेशन चेक करते रहना। ओके चलिए ठीक है। अब जब हम बेचते हैं तो मैंने बोला था लास्ट लेक्चर में भी, जब भी सेल करो तब देखो प्रॉफिट हुआ कि लॉस। तो सेल प्राइस क्या है, यहां पर करेंगे प्रॉफिट एंड लॉस ऑन और less loss on sale of investment. Investment बेचने से प्रॉफिट हुआ या लॉस। सेल प्राइस कितनी है? सेलिंग प्राइस सत्तावन हजार तीन सौ। ये थे कितने के, लेस करो कॉस्ट, मतलब इनको परचेज कितने में किया था। तो फिफो मेथड यूज करना है ना। छह सौ बेच रहे हैं, हमारे पास कितने पड़े थे, वन थाउजेंड पड़े थे याद है शुरू में, पांच सौ और बाद में खरीदे यहाँ पर, वन थाउजेंड तो इधर पड़े थे, तो पंद्रह सौ पड़े थे। तो कौन से वाले हैं वो छह सौ? ये वाले। ये कितने के? एक लाख पांच हजार रुपए के। तो कॉस्ट कैसे निकालेंगे? वन लाख फाइव थाउजेंड जो है वो कॉस्ट कितनी है? एक हजार डिबेंचर की। तो छह सौ डिबेंचर की कॉस्ट कितनी होगी?
One lakh five thousand divide by one thousand multiply by six hundred, तो ये हो गया तिरसठ हजार। तो लॉस हो गया भैया, देखो लॉस हो गया हमको। तो सत्तावन तीन सौ में बेच दिए जबकि सिक्सटी थ्री के थे, तो लॉस हो गया पांच हजार सात सौ रुपए का, लॉस हो गया फाइव थाउजेंड सेवन हंड्रेड का लॉस। देखो प्रॉफिट होता है ना तो हम इधर दिखाते हैं टू पीएनएल, क्योंकि पीएनएल क्रेडिट होता है, और यहां बाय पीएनएल दिखाएंगे। <coughs> कब दिखाएंगे? एक ग्यारह दो हजार पंद्रह को। कहां दिखाएंगे? सीधा कॉस्ट के अंदर। कितना लॉस हुआ? पांच हजार सात सौ रुपए का। यहां तक कोई प्रॉब्लम हो तो बेटा पूछो, नहीं हो तो थम्स अप भेजो, फिर मैं आगे बढ़ता हूं। ठीक है, भेज दो फटाफट से। ओके, नेक्स्ट डेट कौन सी हमारी फिर? नवंबर है, और खरीद रहे हैं नवंबर में ना, अभी दिसंबर आया नहीं है, दिसंबर आएगा तो इंटरेस्ट भी ड्यू होगा। तो तीस नवंबर को हमने, तीस नवंबर दो हजार पंद्रह को हमने चार सौ डिबेंचर खरीदे, एक्स इंटरेस्ट प्राइस है तो इंटरेस्ट कम इसमें ऐड नहीं है, अड़तीस हजार चार सौ में, तो और खरीद रहे हैं तीस नवंबर। तो तीस नौ को, यानी कि तीस नवंबर मतलब तीस ग्यारह दो हजार पंद्रह को टू बैंक और परचेज करें हमने। कितने परचेज करें? चार सौ डिबेंचर, तो चालीस हजार फेस वैल्यू, अड़तीस हजार चार सौ एक्स इंटरेस्ट प्राइस। तो चालीस हजार फेस वैल्यू है, अड़तीस हजार चार सौ एक्स इंटरेस्ट प्राइस, तो ये चार सौ और खरीदे हमने। ठीक है, चार सौ इंटू सौ रुपये फेस वैल्यू है ना, तो चालीस हजार आ गया, लेकिन इंटरेस्ट ड्यू होगा ना कितने महीने का, वो देखना पड़ेगा। तो आइए इंटरेस्ट निकालते हैं। परचेज कर रहे हैं हम, working note number four, purchase of investment. इस पे हमको इंटरेस्ट कैलकुलेट करना है। परचेज कब कर रहे हैं हम? तीस ग्यारह दो हजार पंद्रह को। लास्ट इंटरेस्ट कब मिला था? तीस जून को मिला था। तो अब गिन लो, जून तो गिनेंगे नहीं, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर पूरा, तो पांच महीने का इंटरेस्ट ड्यू होता है। तो चालीस हजार फेस वैल्यू चालीस हजार है, पंद्रह परसेंट और फाइव मंथ, तो कितना होगा देखो, चालीस हजार का पंद्रह परसेंट फाइव अपॉन ट्वेल्व, ये होता है पच्चीस सौ रुपये, टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज। तो पच्चीस सौ रुपये का इंटरेस्ट जो है वो यहाँ पर जिससे भी हमने खरीदा है उसको पे किया, बाद में हमको मिल जाएगा कंपनी की तरफ से। ओके, और जब बेचते हैं तो पीएनएल कैलकुलेट करते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस, खरीदते टाइम तो करेंगे नहीं। ओके, आगे क्या हुआ, इकतीस दिसंबर दो हज़ार पंद्रह को हमने चार सौ डिबेंचर बेचे, लेकिन मैं मान रहा हूं कि बेचने से पहले इंटरेस्ट तो मिल गया होगा ना, मैं मान रहा हूं कि बेचने से पहले इंटरेस्ट तो मिल गया होगा जी। तो चलिए पहले इंटरेस्ट देख लेते हैं। इंटरेस्ट 31 दिसंबर आ गई ना, तो 31 दिसंबर को इंटरेस्ट मिलेगा बाय बैंक। तो इंटरेस्ट कितना मिलेगा वो बड़ी बात है। देखो टोटल देखो 1 लाख थे, 50,000 और खरीदे, फेस वैल्यू देखनी है, इंटरेस्ट हमेशा फेस वैल्यू पे कैलकुलेट होता है, प्रिंसिपल अमाउंट मूलधन पे होता है। 1,50,000, 40,000, टोटल कितने हो गए 1,90,000 के। उसमें से बेच कितने दिए 60 के, तो एक नब्बे में से 60,000 के बेच दिए, तो पीछे कितने बचे हमारे पास 1,30,000। तो 1,30,000 का 15% और 6 महीने का ब्याज कितना होता है, तो 1,30,000 का 15%, सिक्स अपॉन ट्वेल्व, नौ हजार सात सौ पचास रुपये हमको मिल गए इंटरेस्ट। अब हम बेच देते हैं, ठीक है, ये बाय बैंक हो गया। अब हम बेच देते हैं, अब सेल कर देते हैं जो लास्ट वाला ट्रांजैक्शन है 2015 का बाय बैंक, और देख लेते हैं हम कितना बेच रहे हैं। हम यहाँ पर बेच रहे हैं 400 डिबेंचर बेच रहे हैं और कम इंटरेस्ट प्राइस पे, मतलब इसमें इंटरेस्ट शामिल है 55,000 में, तो मुझे हटाना पड़ेगा। तो पहले वर्किंग नोट बनाते हैं। 400 डिबेंचर 31 दिसंबर को बेच रहे हैं 2015 को। फेस वैल्यू कितनी है जिसको बेच रहे हैं 40,000। कैसे, 400 मल्टीप्लाई बाय 100, और सेलिंग प्राइस क्या है उसकी, कितने में बेचा उसको, 55,000 में। लेकिन ये 55,000 जो है, ये 55,000 कैसी प्राइस है, कम इंटरेस्ट, इसमें इंटरेस्ट शामिल है, पहले इंटरेस्ट हटाओ। वैसे समझदार जो होगा ना उसको पता है इसमें कितना इंटरेस्ट शामिल है, जीरो इंटरेस्ट है। बताऊं कैसे, देखो कैलकुलेट करो, 40,000 इंटू 15%, बेच कब रहे हैं 31 दिसंबर को, ब्याज कब मिला, लास्ट ब्याज 31 दिसंबर को ही मिला था, तो कितने हो गए 0 डेज। आंसर क्या आएगा 0। इसमें किसी प्रकार का इंटरेस्ट था ही नहीं, 55,000 ही आ गया सेलिंग प्राइस। तो यहां आ जाओ, 40,000 की चीज बेच दी 55,000, फेस वैल्यू है उसकी, इंटरेस्ट इसमें 0 था, ओके। लेकिन जब भी हम बेचते हैं तो उसके ऊपर प्रॉफिट एंड लॉस जरूर कैलकुलेट करते हैं ना, तो इस बार देखना बेटा प्रॉफिट एंड लॉस अच्छे से कैलकुलेट करना सीखते हैं। देखो profit and loss on sale of, profit और loss on sale of investment, प्रॉफिट और loss on sale of investment, ठीक है। सेलिंग प्राइस कितनी है? पचपन हजार। अगर इसमें इंटरेस्ट होता तो हटा देती, लेकिन था ही नहीं, जीरो था। कितने हैं ये? चार सौ है। अब बेटा ध्यान से समझना, लेस कर रहा हूं मैं कॉस्ट, इसकी कॉस्ट कितनी, तो कौन से वाले हैं कितने? चार सौ बेचे हैं ना। हाँ देखो यहां हमारे पास ये शुरू में कितने पड़े थे? हजार, उसमें से हमने कितने बेच दिए थे यहां पर, सेल किए थे, ये रहे एक लाख के थे ना, उसमें से कितने बेच दिए थे? साठ हजार के, तो पीछे कितने बच गए थे? चालीस हजार फिफो में। यहां पर अभी भी पड़े हैं, है ना, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट होता है ना, जो पहले आएगा वो पहले जाएगा, तो हजार पहले आए थे, उसमें से कितने चले गए? छह सौ चले गए, तो अभी भी कितने पड़े हैं? चार सौ। अगर फेस वैल्यू में देख ले तो एक लाख में से साठ हजार चले गए थे, चालीस हजार के अभी भी पड़े हैं ना, ये वाले ही बेचे हैं। इसकी कॉस्ट कितनी है? एक लाख पांच हजार। अच्छा, तो वन लाख फाइव थाउजेंड जो है वो किस पे थी? वन थाउजेंड पे, चार सौ पे कितनी? बयालीस हजार। चलो इस बार तो प्रॉफिट हुआ, तो प्रॉफिट हो गया इन्वेस्टमेंट बेचने से कितना? तेरह हजार रुपये। और आपको पता है प्रॉफिट कहाँ लिखना होता है, यहां टू पी एन एल, तेरह हजार, थर्टी फर्स्ट दिसंबर टू थाउजेंड फिफ्टीन। जाते जाते बस लास्ट अकाउंट कब खत्म करते हैं, बंद करते हैं? इकतीस मार्च को बंद करते हैं, तो इकतीस मार्च को क्लोजिंग बैलेंस निकलेगा। चलिए निकालते हैं, समझना अच्छे से। इस थर्टी फर्स्ट मार्च को क्लोजिंग बैलेंस निकालना अच्छे से सीखना। तो यहां लिखेंगे हम इकतीस दिसंबर, इकतीस मार्च, सॉरी इकतीस मार्च दो हजार सोलह, बाय बैलेंस सीडी, यस। अब बाय बैलेंस सीडी बेटा बताया कितने, तीन चीजों का निकालना, एक फेस वैल्यू का, एक इंटरेस्ट का, एक कॉस्ट का। तो सबसे पहले हम फेस वैल्यू का निकालेंगे, फिर इंटरेस्ट का, फिर कॉस्ट का, ठीक है। तो फेस वैल्यू का देखिए, फेस वैल्यू कितनी पड़ी है, कितनी थी टोटल फेस वैल्यू, यहां देखो एक पचास चालीस, एक नब्बे, उसमें से बेच दिए साठ और चालीस कितने, एक लाख के, तो बैलेंस कितना आ गया नब्बे हजार। अब बैलेंसिंग फिगर में यहां पर इंटरेस्ट बैलेंसिंग फिगर में नहीं आएगा, ये ध्यान रखना। ये तो आ गया है, बैलेंसिंग फिगर में इंटरेस्ट नहीं आएगा, इंटरेस्ट कैलकुलेट करना पड़ेगा। कैसे, ये वाली इंटरेस्ट की कैलकुलेशन यहां करके बता रहा हूं। नब्बे हजार इन्वेस्टमेंट पड़े हमारे पास, पंद्रह परसेंट उसकी इंटरेस्ट रेट है, और ब्याज लास्ट कब दिया था, दिसंबर में, ये देखो ये रहा एक लाख तीस हजार रुपये दिसंबर में दिया था। तो जनवरी फरवरी मार्च, इकतीस मार्च है, तो तीन महीने का ब्याज हमने कमा लिया है, लेकिन अभी तक मिला नहीं। ओके, तो तीन महीने का ब्याज तो ये बैलेंसिंग फिगर से नहीं आएगा, ये आपको निकालना पड़ेगा। तो नाइन्टी थाउजेंड का fifteen percent into three upon twelve, एक बार जब ये ब्याज निकाल दोगे थ्री थ्री सेवन फाइव आ गया, हाँ, और इधर की टोटल तो हो ही जाएगी एक नब्बे बराबर हो गया। ये तो फेस वैल्यू तो क्लोज ही कर दिया मैंने। तो फेस वैल्यू का बैलेंसिंग फिगर निकालने के बाद अगर इंटरेस्ट अक्रूड है तो उसको निकाल दो। अगर मान लेते हैं इकतीस मार्च को इंटरेस्ट मिला होता तो, तो जीरो आ जाता है। अगर इंटरेस्ट अक्रूड हो रहा है तो उसको निकाल लो। इंटरेस्ट निकालने के बाद में अब देखो कि इंटरेस्ट वाले कॉलम का बैलेंस कहाँ आ रहा है, इधर का ज्यादा आ रहा है उधर का ज्यादा आ रहा है, तो उधर का ज्यादा लग रहा है। ग्यारह हजार दो सौ पचास प्लस तीन हजार प्लस नौ हजार सात सौ पचास प्लस तैतीस सौ पचहत्तर। क्रेडिट साइड की इंटरेस्ट की टोटल ज्यादा ही होगी क्योंकि ब्याज मिला ज्यादा होगा, सत्ताईस हजार तीन सौ पचहत्तर। अब इसमें से लेस कर दो ये वाला interest three seven five zero, two thousand five hundred, two thousand five hundred, तो इंटरेस्ट वाले कॉलम का बैलेंस आ रहा है अठारह हजार छह सौ पच्चीस बैलेंसिंग फिगर के अंदर, और इधर आएगा सत्ताईस तीन सौ पिचहत्तर। तो ये जो इंटरेस्ट है इसको हम कहाँ ट्रांसफर कर देंगे, पीएनएल अकाउंट के अंदर। ये बैलेंस नहीं है, आया भले ही बैलेंसिंग फिगर में है लेकिन बैलेंस नहीं है, इसको पीएनएल में ट्रांसफर करना है इकतीस मार्च दो हजार सोलह, क्योंकि ईयर एंड पे हम पीएनएल अकाउंट बनाते हैं तो वहां हमको ट्रांसफर करना है। तो ये दोनों कॉलम हो गए। अब लास्ट वाला देख लो, लास्ट वाला बड़ा सिंपल है, इसकी टोटल करो वो लेस कर दो, तो एक लाख पांच हजार, इक्यावन हजार, अड़तीस हजार चार सौ, तेरह हजार, तो टोटल आएगी two lakh seven thousand four hundred. उसमें से लेस कर दो वो सत्तावन तीन सौ, फाइव सेवन डबल जीरो, पचपन हजार, तो यहाँ बैलेंसिंग फिगर आ जाएगा eighty nine thousand four hundred balancing figure, और यहाँ की total two lakh seven thousand four hundred. और इस तरीके से आपका क्वेश्चन हो गया। बताइए, आज बेहतर समझ में आया होगा कल से।